हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Likhitha Infrastructure Ltd की। क्यों बात कर रहे हैं? तो सबसे पहले रीजन यही है कि यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि मार्केट में आज गिरावट थी, बट स्टिल ये शेयर लगभग 10% की यहाँ पर तेजी करता हुआ दिखाई दिया। और क्या ये स्टॉक अच्छा है, बेकार है, इसके फंडामेंटल क्या कहते हैं, ओके, वो सब चीज़ हम यहाँ पर इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा सो that आपको सारा की सारी चीज़ें इस पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड पता चलती हुई नजर आए। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे और उस और जाने ही सब चीज़, बट उससे पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट रहेगी कि आप हमारे channel iAMSMALLCAPINVESTOR को SUBSCRIBE कर दीजिए, बेल आइकन को हिट करिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो और चीज़ों को सीखने पे फोकस करें। और चीज़ों को सीख कैसे सकते हैं, सबसे पहले वीडियोस देख के, वीडियो जाके आपको देखेंगे तो आपको एक से एक बढ़कर बेहतरीन वीडियो मिलेगी, जहां पर आ, ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो कि यहां पर कम टाइम में अच्छा खासा RETURN देते हुए भी नजर आए हैं। ओके, बट स्टिल सीखने के पर्पज से आपको यहाँ पर चीज़ों को देखना है और बारीकियां सीखनी है, शेयर क्यों भागता है, शेयर क्यों गिरता है, वो सब चीज़ सीखना है। तो हमारा एक कोर्स है जो कि आपके लिए डिजाइन किया गया है, basics to advance technical research fundamental, share क्यों भागता है, क्यों गिरता है, कब लेना चाहिए, कब बेचना चाहिए, कौन से स्टॉक भागते हैं, वो सब चीज़ एक आइडिया आपको पूरा कोर्स में पता चलती हुई नजर आएगी। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। बेसिक्स टू एडवांस ये पूरा कोर्स है, पच्चीस हजार रुपये कोर्स की फीस है, थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ आपको दिया जाएगा। वन टू वन क्लासेस रहेगी, जितने भी डाउट होंगे सारे डाउट्स को कवर अप किया जाएगा। एक बार कोर्स करके देखिए, चीजें अपने आप ही आपको ऑटोमेटिकली पता चलती हुई नजर आएगी। बाकी अगर किसी को साथ में भी काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करें, साथ में आप हमारे साथ काम भी कर सकते हैं। तो Likhitha Infrastructure की अगर हम बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए मार्केट कैप है एक हजार एक सौ दस करोड़ रुपए का, ठीक है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है स्मॉल कैप कंपनी है। हमारे चैनल का नाम भी IAMSMALLCAPINVESTOR है, तो छोटे छोटे शेयर से रिलेटेड हम बातें करते रहते हैं। साथ में याद रखिए, जब भी मैं स्मॉल कैप की बात करूं तो एक चीज याद रखिएगा कि स्मॉल कैप शेयर जिस तरीके से भागते हैं, कम टाइम में पैसे अच्छे खासे बना के देते हैं, उसी तरीके से शेयर गिरते हुए भी नजर आते हैं। तो इस चीज को याद रखिए, जब भाग रहे हैं तो अच्छी बात है, बट जब गिरते हैं तो शेयर यहाँ पर आधे और उससे कम भी हो जाते हैं, तो उस चीज को भी आपको अपने माइंड में रखना है। सत्रह के पीई पे है, इंडस्ट्री का पीई की बात करें तो सेवनटीन का ही है, तो ज्यादा ना महंगा है ना सस्ता है, इस चीज को याद रखिएगा। बट और स्टिल पी के बेस पे कभी काम नहीं करते, वो भी मैं हमेशा आपको बताता हूँ। आरओसी आरओई की बात करें काफी अच्छी नजर आती है, थर्टी सिक्स और ट्वेंटी सेवन परसेंट के आसपास की यहाँ पर आरओसी आरओई है, जो कि अच्छी खासी यहाँ पर नजर आती है। इसके अलावा दो सौ इक्यासी रुपये पे शेयर चल रहा है, टू एटी वन का यहाँ पर आप देखेंगे आज की रेट में यहाँ पर प्राइस है, टेन परसेंट अप था, हाई थ्री फोर्टी थ्री पे लगाया है, दो सौ पाँच तक यहाँ पर नीचे आया है। और इंट्रेंसिक वैल्यू देखिए लगभग फाइव फोर्टी फोर रुपीज़ के आसपास की है, जो कि लगभग लगभग यहाँ से डबल ही नजर आती है। डेट फ्री शेयर है, किसी तरीके का डेट नहीं है। पीजी रेशो काफी अच्छा नजर आता है। ओके, यहाँ पर आप देखेंगे ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन ओके इस लास्ट क्वार्टर का काफी अच्छा है। इसके अलावा सेल्स ग्रोथ भी कंपनी की अच्छी खासी होती हुई दिखाई दी है। कंपनी करती क्या है, कंपनी यहाँ पर देखिए infrastructure limited is engage in the Laying of gas pipeline and development of allied infrastructure. तो आपने यहाँ पर एक चीज पढ़ी होगी uh, कि यहाँ पर बीजेपी का एक नोटिस आया है, मतलब जो क्या क्या वो काम करने वाले हैं, उसमें उन्होंने ऑलरेडी बताया कि बहुत जल्दी यहाँ पर 2030 तक की बात हुई है कि यहाँ पर पूरे इंडिया को यहाँ पर गैस पाइपलाइन से जोड़ देंगे। जब यहाँ पर गैस पाइपलाइन से जोड़ देंगे तो यहाँ पर जो बेनिफिशियरी होगा वो कौन होगा, यही होगी Likhitha Infrastructure Ltd. तो इस कंपनी के बारे में आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानना है, ठीक है, समझना है तो एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट करिए, ठीक है। इनकी वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा इनकी सर्विसेज ऑन ऑनगोइंग प्रोजेक्ट कौन से है, जो इन्होंने प्रोजेक्ट कंप्लीट कर दिया वो कौन से प्रोजेक्ट है, वो सब चीज़ आपको यहाँ पर पता चलती हुई नजर आएगी। काफ़ी अच्छी यहाँ पर कंपनी है, यहाँ पर आप देखिए, ओके, अलग अलग तरीके से ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। अच्छा खासा इनका आ, यहाँ पर क्लाइंट की बात करें तो यहाँ पर देखिए सारे के सारे आईजीएल हो गया यहाँ पर, ओके, यहाँ पर ये जो गैस है ये इंडियन ऑयल, गेल, ओएनजीसी, सारे के सारे यहाँ पर इनके क्या है कम क्लाइंट यहाँ पर नजर आते हैं। अब बात करते हैं और कंपनी के बारे में, तो यहाँ पर थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि कॉन्स में केवल यही है कि प्रमोटर्स की होल्डिंग थोड़ी सी घटती हुई नजर आई है, अदरवाइज यहाँ पर देखिए प्रॉज ही प्रॉज यहाँ पर नजर आते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो आपको समझ में आएगा कि कंपनी का परफॉर्मेंस, कंपनी के परफॉर्मेंस की बात करें तो लगातार यहाँ पर सेल्स में बढ़ोतरी नजर आई है, जो कि अच्छी यहाँ पर सिग्नल है। ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे अच्छा है। यहाँ पर बात करें कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट तो यहाँ पर वो भी दिखाई देगा कि हाईएस्ट एवर ऑपरेटिंग प्रॉफिट आया ईयरली क्वार्टरली बेस पे। कंपनी के मार्जिन की बात करें वो भी यहाँ पर अच्छा खासा दिखाई देता है, एज वेल एज कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है ना वो भी यहाँ पर अच्छा खासा दिखाई देता है, और यहाँ पर ईपीएस भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो कंपनी क्या कर रही है, कंपनी अच्छा खासा काम कर रही है। ईयरली बेस पे यहाँ पर देखें तो 31 करोड़ 2012 में यहाँ पर सेल्स थी, अभी की बात करें तो यहाँ पर लगभग 350 करोड़। तो ये क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है कि कंपनी कितना अच्छा काम करके यहाँ पर दिखा रही है। कंपनी का लगातार प्रॉफिट बढ़ रहा है, कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है, ईपीएस बढ़ रहा है, ये सब चीज यहाँ पर अच्छी चीज दिखाई देती है। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स लगातार बढ़ रहे हैं, बोरिंग नाम की है नहीं, एज वेल एज इन्वेस्टमेंट 5 करोड़ का है। कैश की बात करें तो यहाँ पर कंपनी के पास लगभग लगभग 80 करोड़ के आसपास का यहाँ पर कैश भी पड़ा हुआ है। तो अच्छा खासा कैश फ्लो है कंपनी के पास, पॉजिटिव कैश फ्लो यहाँ पर नजर आते हैं। इसके बाद यहाँ पर बात करें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग जो कि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि थोड़ी सी यहाँ पर आ, कम करी है, ठीक है, 4% के आसपास की, बट स्टिल अच्छी खासी होल्डिंग है यहाँ पर प्रमोटर्स की। एफआईज की होल्डिंग की बात करें, एफआईज यहाँ पर है नहीं। डी पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास यहाँ पर देखिए लगभग 29% के शेयर है। 29 में भी आप देखेंगे तो कुछ आशीष कचोलिया सर आप देख सकते हैं लगभग 1.77% की यहाँ पर होल्डिंग रखे हुए हैं। ओके, एज वेल एज यहाँ पर आपको बल्क डील देखनी है तो बल्क डील यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर अभी बात करें तो यहाँ पर एज सच ऐसा कोई यहाँ पर बाइंग आती हुई दिखाई नहीं दी है, बट स्टिल यहाँ पर आप देख देख सकते हैं कि प्रमोटर्स की होल्डिंग भी ठीक ठाक है। ओके, और अगर कुछ एक्सटर्नल फैक्टर और नजर आता है ना तो शेयर यहाँ पर से बहुत ज़्यादा भागता हुआ नजर आ सकता है, बट स्टिल याद रखिएगा बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। चार्ट की बात करेंगे कि चार्ट क्या कह रहा है, बट उससे पहले आपको मैं यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ कि कंपनी की यहाँ पर न्यू फेस वैल्यू देख लीजिए। यहाँ पर स्प्लिट होता हुआ नजर आया है। ओके, 10 से 5 का यहाँ पर स्प्लिट हुआ है, डिविडेंड कंपनी देती हुई नजर आई है। इस वजह से आपको यहाँ पर जो शेयर है लगभग 281 का दिखाई दे रहा है, अदरवाइज ये शेयर यहाँ पर फाइव हंड्रेड समथिंग का यहाँ पर दिखाई देता। बात करते हैं चार्ट से रिलेटेड, चार्ट यहाँ पर क्या कहता हुआ नजर आ रहा है और क्या हो सकता है। बट उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि I am small cap investor channel को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चीज़ों को सीखना है, वीडियो जाके देखनी है, शेयर करना है और इन नंबरों पर नोट करके साथ में कोर्स कर सकते हो और साथ में यहाँ पर काम कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। चार्ट की अगर हम बात करें तो देखिए आज के डेट में यहाँ पर अच्छा खासा तेजी हुई है और यहाँ पर एक पैटर्न हुआ है डबल बॉटम जिसे हम कहते हैं, ठीक है ना। वो एक अच्छा खासा सिग्नल होता है, वो बताता है कि शेयर यहाँ पर से और अच्छा खासा भाग सकता है। बट स्टिल अभी क्या हो सकता है, तो यहाँ पर एक थ्री सी पैटर्न बनता हुआ नजर आता है, ठीक है। अगर ये शेयर या तो इस पर्टिकुलर 290 के ऊपर जाए तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के हम यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें शेयर में तेजी हो सकती है। बट अभी क्या हो सकता है, अभी ये हो सकता है कि ये शेयर में दोबारा थोड़ी सी गिरावट हो। ओके, यहाँ पर नीचे आए, तब नीचे आए तो यहाँ पर एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के हम दोबारा उस लेवल पे यहाँ पर बाई करने की कोशिश कर सकते हैं, ठीक है। रिस्क को हमेशा, रिस्क मैनेजमेंट को हमेशा फॉलो करना है। Risk management in the sense क्या है कि आपको जितना हो सके, ठीक है, ऐसी जगह पर एंट्री करनी है जहां पर आपका रिस्क कम हो, रिवॉर्ड ज़्यादा हो, ठीक है। जो हम अपने कोर्स में सिखाते हैं, आप चाहो तो आप यहाँ पर एनरोल कर सकते हो और जान सकते हो इस सब चीज़ से रिलेटेड। और अगर हम बात करें चार्ट की तो यहाँ पर आप देखेंगे कि शेयर भागा जरूर था, यहाँ से लेके यहाँ तक भागा था और उसके बाद गिरावट के बाद कंसोलिडेशन करता हुआ नजर आ रहा है। बट मुझे यहाँ पर ये शेयर जैसे ही इस पर्टिकुलर लेवल से निकलेगा तो दोबारा यहाँ पर 341 तक ये जा सकता है, जो कि अच्छे खासे गेन यहाँ पर आ, आ, आते हुए दिखाई दे सकते हैं। बट स्टिल यहाँ पर मुझे लगता है थोड़ा सा कंसोलिडेशन होगा और इस बार के नंबर अगर अच्छे आते हैं तो मुझे लगता है कि ये शेयर फिर दोबारा ऊपर की तरफ भागता हुआ दिखाई दे सकता है। तो इस शेयर को अपनी रेडार पे आप रख सकते हैं, ठीक है। आज जिस तरीके से यहाँ पर बाइंग हुई है, जिस तरीके से यहाँ पर चीज़ें दिखाई दी है, ये सिग्नल बताता है कि अभी तो नहीं बट थोड़े बहुत टाइम बाद, ठीक है। अब वो टाइम एक वीक भी हो सकता है, तुरंत भी हो सकता है, एक दो तीन चार महीने भी हो सकते हैं। और जब ये भागेगा तो यहाँ पर शेयर में एक तेजी आती हुई दिखाई दे सकती है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर, चैनल को SUBSCRIBE करिए। शेयर को अपनी रेडार पे रखना है, कंपनी के बारे में और जानना है, है ना, देखना है और कंपनी के रिजल्ट पे यहाँ पर फोकस करना है ताकि यहाँ पर चीज़ों को आप अच्छे से एनालाइज कर सके। So thank you so much, God bless.